दोस्तों, ऐसी ड्राइंग जिसमें गन्ने का पौधा और उसकी पत्तियों की ड्राइंग की गई हो, इस तरह की ड्राइंग आपने शॉर्ट्स वीडियो में देखी होगी। ये शॉर्ट्स में काफ़ी हिट रहा है। तो इसे किस तरह से ड्राइंग किया जा सकता है, यही मैं इस ड्राइंग वीडियो में बताने वाला हूँ। एक पेंसिल लीजिए जो आकार में भले छोटी हो तो और भी अच्छा है। उसका जो नोक है वो पाँच से दस या पाँच से आठ एम एम जितने टेपर नुमा उसको आकार में छीलना है। छीलने के लिए शॉर्पनर का यूज़ कीजिए, क्योंकि शॉर्पनर से अगर आप छीलते हैं तो काफ़ी एक्यूरेसी से छीला जाएगा। शॉर्पनर से छीलने के बाद में पेंसिल का जब इस्तेमाल करते हैं तो पेंसिल को जो टेपर नुमा नोक है, जो टेपर नुमा हिस्सा है इसकी नोक का, वो पेपर पर टच होना चाहिए और ऊपर से थोड़ा सा कट मारते मार के और फिर धीरे से नीचे के साइड में स्लाइड करनी चाहिए इस तरह से। थोड़ा सा नीचे स्लाइड करने के बाद में यहाँ पर एक थोड़ा छोटा सा और कट मार दीजिए थोड़ा सा गहरा करने के लिए। फिर वापस उसी टेपर नुमा को नीचे स्लाइड करते ले जाइए और फिर एक कट मार दीजिए, फिर वापस थोड़ा सा नीचे ले जाइए। इस तरह से गन्ने की ड्राइंग, गन्ने का जो पौधा या जो तना रहता है उसकी ड्राइंग की जा सकती है। यहाँ पर थोड़ा सा घुमावदार देना पड़ेगा, एकदम स्ट्रेट नहीं बनाना है। थोड़ा सा घुमाव देने से काफ़ी एक्यूरेसी लगती है, एकदम स्ट्रेट नहीं बनाना है। ये पहला तरीका है, पहले टाइप का गन्ना का जो तना है इस तरह से आप ड्राइंग कर सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि पेंसिल लीजिए और उसकी नोक से थोड़ा सा यहाँ पर शेड कर दीजिए, थोड़ा सा गहरा कट्स कर दीजिए और उसके बाद में कुछ दूरी पर ऐसा ही एक और अच्छा सा कट्स कर लिए पूरा गहरा सा पेंसिल के द्वारा, और इतने ही डिस्टेंस पर थोड़ा सा घुमाव देकर थोड़ा सा नीचे और एक कट्स कर दिए। इस तरह step by step इस तरह का आप शेड थोड़ा सा कर सकते हैं, थोड़ा शेडिंग कर सकते हैं। उसके बाद में एक कोई ब्रश लीजिए, कॉटन ब्रश या आप पेपर स्टैम्प भी ले सकते हैं। कॉटन ब्रश के बाद में ऊपर से नीचे थोड़ा सा स्लाइड करना है, जहाँ से आप ये ब्लैक ब्लैक किया है वहाँ से, और नीचे वाले हिस्से को भी ऊपर की तरफ खींचते हुए इस तरह से आप दोनों को मिला दीजिए या ब्लेंड कर सकते हैं। और नीचे वाले के हिस्से को भी इस तरह से थोड़ा सा ऊपर से नीचे स्लाइड कीजिए और नीचे वाले हिस्से को भी ऊपर तरह ऊपर की तरफ हिस्सा स्लाइड कीजिए। थोड़ा सा बहुत ही इजी तरीके से हो जाएगा। आप सिर्फ काले हिस्से पर टच करके नीचे खींचेंगे और नीचे वाले को ऊपर खींचेंगे तो एक बहुत ही अच्छा सा दूसरे टाइप का गने का तने का ड्राइंग हो जाएगा। उसके बाद में जो तीसरा तरीका है, उसके अंदर पेंसिल की जो टेपर नुमा हिस्सा है उसी को टच करना है और ऊपर से नीचे ले जाइए और यहाँ पे नीचे से थोड़ा सा ऊपर और बीच में थोड़ा सा यहाँ पे गैप दीजिए जहाँ पर कट्स दिखाना है। और गैप देने के बाद में थोड़ा सा वापस नीचे स्लाइड कीजिए टेपर नुमा हिस्सा, और नीचे वाले हिस्से से भी थोड़ा सा ऊपर इस तरह से स्लाइड कीजिए। और यहाँ पर फिर से बीच में थोड़ा सा गैप रखिए एक कट्स वाले हिस्से को, और इस तरह से गैप रखने वाले हिस्से को ड्राइंग करते हुए step by step इस तीसरे तने को या तीसरे टाइप की इस ड्राइंग को भी इस तरह से किया जा सकता है। और उसके बाद में जब पत्तियाँ ड्राइंग करनी होती है तो एक सिरे पर टेपर नुमा हिस्सा रख के थोड़ा सा घुमा कर के नीचे लाइए या साइड में कहीं भी ले जा सकते हैं। जब आगे थोड़ा सा सिरा ले जाते हैं तो उसको उठाने की कोशिश कीजिए और हल्का सा उठाएंगे तो आगे से तिकोना हिस्सा बन जाएगा। एक हिस्से पर थोड़ा सा टच किया, टेपर नुमा हिस्सा टच किया, थोड़ा सा स्लाइड किया और टेपर नुमा से स्लाइड करते हुए आगे जब उठाते हैं तब पेंसिल को हल्का सा घुमा के उठाएंगे तो तिकोना हिस्सा बन जाएगा। इस तरह से छोटी मोटी बहुत सारी आप पत्तियों की ड्राइंग कर सकते हैं। पत्तियों को ड्राइंग करने का और एक तरीका है कि यहाँ से थोड़ा छोटा सा गहरापन कर दीजिए, थोड़ा सा ब्लैकनेस कर दीजिए, छोटा सा ऐसे साइड कर दीजिए छोटे छोटे हिस्से में। और उसके बाद में पेपर स्टम्प या कॉटन लीजिए, पेपर स्टम्प या आदि कॉटन दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। उसके बाद में इस ब्लैक हिस्से पर टच करके हल्का सा स्लाइड कीजिए, एकदम आगे से घसीटते हैं तब इसको भी पेंसिल की तरह घसीट के उठाते हैं, वैसे ही थोड़ा सा ब्लैकनेस के नीचे ब्लैकनेस के ऊपर रखे, थोड़ा सा स्लाइड किए और फिर एकदम से उठाने की कोशिश कीजिए ताकि आगे से तिकोने हिस्से पत्तियों की ड्राइंग की जा सकती है। तो इस तरह से भी बहुत सारी ड्राइंग इसमें पत्तियों की ड्राइंग की जा सकती है। इस वाले तने में भी जो पत्तियां बनेगी वही तरीका रहेगा, जो टेपर नुमा हिस्सा को टच किया और फिर थोड़ा स्लाइड करके कोना वाले तिकोने वाले हिस्से को ड्राइंग करने के लिए पेंसिल को आगे ले जाके थोड़ा सा उठा देते हैं। तो इस तरह से आप पत्तियां ड्राइंग कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इजी तरीका था, मैंने तीनों तरीके बता दिए, तीनों ही तने ड्राइंग करने के जो गन्ने आदि वगैरह जो पौधे आदि वगैरह रहते हैं उनका ड्राइंग करने का तरीका आपको बता दिया है।
उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें। अगर कोई सवाल है तो कमेंट में ज़रूर करें। आपने वीडियो देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।